आधुनिक युग में हर चीज़ आधुनिक तरीके से इस्तेमाल में की जाती है और हम डिपेंडेबल हो गए हैं आज की इस आधुनिक तकनीक की। मोबाइल फ़ोन्स की बात करें, सर्विसेज की बात करें, आज हम लोग जो है मोबाइल फ़ोन्स के आदी हो चुके हैं। लेकिन इसे दुर्भाग्य कहा जाएगा कि Jammu Kashmir का जब अस्तित्व बदला, यानी कि 5 अगस्त 2019 को जब Jammu Kashmir यूनियन टेरिटरी बन गई, उसी समय से जो है हमारे मोबाइल फ़ोन्स पर, हमारी सर्विसेज पर भी जो है इसका प्रभाव देखने को मिला। जी हाँ, 4G services जो है वो बैन हो गई। उसके बाद समय का काल चक्र चला, 2020 आया, 21 आने के कगार पर है, लेकिन अभी तक जो 4G की सर्विस है उसको रिस्टोर नहीं किया जा रहा। आम जनता जो है इससे काफ़ी परेशान हो रही है, लोगों के बिजनेस प्रभावित हो रहे हैं और सबसे अधिक विद्यार्थी वर्ग जो है वो प्रभावित हो रहा है। आइए जाने का प्रयास करते हैं कि हमारी आम जनता क्या कहना चाहती है इस 4G की स्पीड ना मिलने के कारण। जो 2G की स्पीड मिल रही है क्या वो सफिशिएंट है या फिर 4G की स्पीड जो है इस वक्त अनिवार्य है। सर आपका नाम?
4G बंद हुआ है, ये सरकार ने किस डिसीजन से किया था और आज की डेट में इसकी बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बच्चों के लिए और व्यापारियों के लिए। बच्चों के लिए इस करके कि सारे मतलब अफोर्ड नहीं कर सके अपने वाईफाई को, इस करके ये गवर्नमेंट को चाहिए कि 4G जल्द से जल्द लागू किया जाए।
सर आपसे बात करते हैं, अपना नाम बताइए।
रमेश कुमार गुप्ता।
रमेश जी, 4G की सर्विस जो है हमें अभी भी नहीं मिल पा रही है, तो कितना जो है आप लोग प्रभावित हो रहे हैं?
सारे Jammu Kashmir जो है 4G ना होने की वजह से प्रभावित है। मोदी मिशन डिजिटल India और डिजिटल पेमेंट जो है इससे इतनी प्रभावित हुई है कि यहाँ पर Jammu Kashmir में डिजिटल India का जो सपना था वो तहस नहस हो गया है। यहाँ पर बच्चे जो हैं इंटरनेट के ज़रिए पढ़ाए जा रहे हैं, तो इंटरनेट सर्विस ही नहीं है, 4G नहीं है, तो बच्चे क्या पढ़, पढ़ रहे हैं? कि गवर्नमेंट कहाँ सोई हुई है, किस किस्म के ख्यालात हैं, किस किस्म के उनका विजन है। 4G ना होने के कारण से सारा डिस्टर्ब हो गया है, पेमेंटें नहीं होती हैं, बैंक में ने, नेटवर्किंग बंद होती है।
वनीता जी, ये बताइए कि 4G services ना मिलने के कारण कितनी परेशानी आ रही है?
परेशानियां तो बहुत आ रही हैं। बच्चों की पढ़ाई, सबसे पहले बच्चों की पढ़ाई पे असर पड़ रहा है। ऑनलाइन क्लासेस चलने से बच्चों के 4G नहीं चलने से बच्चों की पढ़ाई मतलब चलता ही नहीं, नेट चलता ही नहीं, तो बच्चे कैसे पढ़ाई करेंगे अपने? पढ़ाई उनकी डिस्टर्ब हो रही है और टीचर्स ऑनलाइन पढ़ा रही हैं, तो जिनके पास नहीं है वो कैसे करेंगे? इसलिए 4G तो देना बड़ा ज़रूरी है। और ये कह रहे हैं कि जियो फाइबर लगाओ, और जिसके पास नहीं है वो कहाँ से लगाएंगे जियो फाइबर? हर कोई तो लगा नहीं सकता जियो फाइबर, इसलिए परेशानी तो बहुत है। एक बिजनेस में बड़ी परेशानी है, बिजनेस कैसे करेगा 4G? बच्चों के नोट्स वगैरह आते हैं बड़ी क्लासेस के, कॉलेजेस के, कैसे करेंगे बिना उसके?
गवर्नमेंट कह रही है कि हमारा देश जो है वो डिजिटल India बन रहा है, तो क्या डिजिटल India इसी तरह से बनते हैं?
नहीं, डिजिटल India कहाँ से बन रहा है? ये तो दिख नहीं रहा, कहाँ से बनेगा डिजिटल India? ये तो नहीं बन रहा।
आज डिजिटल ज़माना है, डिजिटल ज़माने में जो है हर काम जो है नेट के थ्रू किया जाता है, लेकिन नेट के थ्रू तभी संभव है अगर हमारे पास नेट की स्पीड होगी। यहाँ पर 4G speed नहीं है, क्या कहना चाहते हैं? अपना नाम बताइए।
सर मेरा नाम गणेश गुप्ता है, बाय प्रोफेशनली मैं कराटे टीचर हूँ। आज अगर हम बात करें 4G की, 4G तो काफ़ी टाइम से बंद है, उस वजह से कोई भी काम नहीं हो रहा है। जैसे कि अभी ऑनलाइन शॉपिंग करनी हो, बिजनेस प्रॉब्लम रहे, वो सारी प्रॉब्लम आ रही है कि 4G की वजह से। गवर्नमेंट तो 5G की भी बात कर रही है, लेकिन 5G अगर 4G नहीं आ रहा तो 5G कहाँ चलेगा? तो अभी
गवर्नमेंट से क्या कहना चाहते हैं?
हम तो यही रिक्वायर करते हैं कि कम से कम 4G की, 5G तो बात की बात है, लेकिन कम से कम 4G तो चलाएं यहाँ पे। हमारी रिक्वायर्ड यही है कि 4G चले, कम बच्चे पढ़ाई कर सकें और बिजनेस अच्छी तरह चल सके, ऑनलाइन जो शॉपिंग होती है वो अच्छी तरह हो सके। तो बाकी तो 5G की बहुत दूर है अभी।
तो मैं ये चाहता हूँ कि कम से कम गवर्नमेंट को ट्रायल लेना चाहिए इस बार। और भी हमारे यहाँ डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे ये देखना चाहिए कि 4G चलना चाहिए कि नहीं चलना। अगर सिक्योरिटी रीज़न है, ये बताते हैं कि सिक्योरिटी रीज़न है, तो कम से कम ट्रायल तो ले ले। बहुत से ऐसे बच्चे हैं, मैं खुद टीचर हूँ, बहुत से बच्चे हैं जो बिल्कुल कनेक्टेड नहीं हो पाते 2G की वजह से। अ, इस वक्त जो महामारी चल रही है, अब उसका एक नया भयंकर रूप आ रहा है, हाँ? तो मैं चाहता हूँ कि कम से कम जो 4G service है, कम से कम Jammu है, Kathua है, सांबा है, भद्रवाह है, किश्तवाड़ है, ये ऐसे जो एरिया, या कश्मीर में जो काफ़ी एरिया है, उनको कम से कम ट्रायल तो करना चाहिए। हमेशा मैं ये कब से यही चीज़ देख रहा हूँ कि हर बारी उसी दो डिस्ट्रिक्ट को आगे कर देते हैं, हर बारी दो, दो, अरे कम से कम ट्रायल तो कर लो, कम से कम ट्रायल तो करना चाहिए, ताकि जो हमारे जो Jammu Kashmir के जो बच्चे हैं, चाहे वो कॉलेज में पढ़ने वाले हैं, चाहे महाविद्यालय में पढ़ने वाले हैं, यूनिवर्सिटी में लेवल के पढ़ने वाले हैं, कम से कम उनको तो बेनिफिट मिले, उनको तो फ़ायदा मिले।
चलिए आपसे बात करते हैं, अपना नाम बताइए।
सुमन गुप्ता।
सुमन जी, ये बताएं कि 4G services हमें ना मिलने के कारण जो है क्या परेशानी आ रही है?
बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। अगर हमें कहीं इंटरनेट की ज़रूरत है, हमें 2G में उसको अपलोड होने में टाइम लगता है, अगर कहीं हमें फॉर्म के लिए अप्लाई करना है, हमें 2G पे फॉर्म फिल करने में प्रॉब्लम आती है। अब हर बंदा साइबर कैफ़े नहीं जा सकता, जो रूरल एरिया, बैकवर्ड एरिया, सबको प्रॉब्लम है। अब मुझे एलजी सर से मुझे ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आप उधमपुर और गंदरबल में दे सकते हो तो हमारे डिस्ट्रिक्ट में क्यों नहीं दे सकते? ऐसा तो नहीं है कि कोई इशू आ रहा है या वो नहीं दे सकते। हर बार ही वो एक्सटेंड कर देते हैं कि अब हम रिव्यू करेंगे। अब मुझे लगता है मोर देन 1 ईयर हो रहा है अब तो। सो प्लीज़ उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इनिशिएटिव लें और अब हमें इंटरनेट सर्विस हमारी रिस्टोर करें जल्दी से जल्द।
इस वक्त मेरे साथ कुछ विद्यार्थी हैं, आइए इनसे जाने का प्रयास करते हैं क्या कहना चाहते हैं। आपका नाम क्या है?
प्रीशा गुप्ता।
प्रिशा, आप कौन सी क्लास में?
मैं सिक्स्थ में हूँ।
आप सिक्स क्लास में। तो ये बताइए कि इस वक्त 2G की स्पीड आपको मिल रही है, 4G की स्पीड नहीं मिल पा रही है, तो कितनी परेशानी हो रही है आपको पढ़ाई लिखाई में?
हमें बहुत परेशानी हो रही है, हमारे क्लासेस अच्छी तरह नहीं हो सकते, हम फ़ोन पे मूवीज़ नहीं देख सकते क्योंकि अभी थिएटर भी बंद हैं, इसीलिए हमें 4G की बहुत ज़रूरत है अभी।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम धीमंत गुप्ता है।
धीमंत, ये बताइए कि आप कौन सी क्लास में?
मैं फोर्थ में हूँ।
फोर्थ क्लास में हो, तो आप इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं?
हाँ, हम करते हैं।
तो ये बताइए कि इंटरनेट की स्पीड कैसी चल रही है?
टू जी की स्पीड चल रही है।
तो टू जी की स्पीड अच्छी स्पीड है?
नहीं, क्योंकि हमें वो क्लासेस के लिए इंटरनेट ठीक से नहीं मिल रहा है। कभी कभी क्लासेस बंद हो जाती हैं तो हम ठीक से पेपर भी नहीं दे पाते हैं, क्योंकि हम ठीक से पढ़ नहीं पाते हैं तो पेपर नहीं हो पाता है।
क्यों नहीं पढ़ पाते हैं, क्या कारण है?
कि ये जब हम टू जी की स्पीड से इंटरनेट में क्लासेस बंद हो जाती हैं।
आप क्या चाहते हैं, क्या होना चाहिए?
फोर जी।
फोर जी की स्पीड होनी चाहिए।
हाँ।
जी हाँ दर्शकों, समय के साथ साथ जैसे परिवर्तन हमें देखने को मिल रहा है, वैसे ही परिवर्तन हमारी आज की जीवन शैली में भी आता है। हम जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं उनमें भी हमें देखने को मिलता है। मोबाइल फ़ोन की बात करें, मोबाइल फ़ोन जो है आज हमारी नीड बन चुका है और मोबाइल फ़ोन में जो हमारे एप्लीकेशंस हैं या फिर जो भी टूल्स हम इस्तेमाल करते हैं वो हमारी आज नीड है। हम उन पर डिपेंडेबल हो गए हैं, लेकिन ये सर्विसेज हम तभी ले सकते हैं जब हमारे पास इंटरनेट की फैसिलिटी हो। जी हाँ, इंटरनेट मिल रहा है हमें, लेकिन स्पीड नहीं मिल पा रही है। और स्पीड की बात करें, जिस तरह से गवर्नमेंट ने फ़िलहाल 8 जनवरी तक जो है 4G पर फिर से बैन लगा दिया है, 4G की सर्विसेज जो है हमें नहीं मिलेगी, तो हम देख रहे हैं कि विद्यार्थी वर्ग, बिजनेस क्लास, अन्य क्षेत्र के लोग जो है काफ़ी हद तक जो है वो प्रभावित हो रहे हैं। गवर्नमेंट को एक बार फिर से संज्ञान लेना होगा कि एक बार पुनः विचार किया जाए और कम से कम ट्रायल बेसिस पर जो है Jammu में 4G की स्पीड जो है रिज्यूम की जाए, ताकि लोग जो हैं वो राहत की सांस ले सकें। इसी के साथ हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे। नमस्कार।